Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आप सभी लोग facebook तो यूज़ करते ही होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप एक Facebook पेज कैसे क्रिएट कर सकते हैं, कैसे बना सकते हैं। मैं सारा प्रोसेस आपको मोबाइल से ही करके बताऊंगा, आपको अच्छे से सिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और लास्ट में मैं आपको एक ऐसा तरीका भी बताऊंगा जिससे आप Facebook पेज से अर्निंग भी कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें हमें सबसे पहले अपनी जो facebook की एप्लीकेशन है उसे ओपन कर लेना है। तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ और आपको अपनी facebook के एप्लीकेशन में लॉगिन कर लेना है। मैंने इसमें लॉगिन कर लिया है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में थ्री लाइंस दिखाई देंगे, आपको इन थ्री लाइंस के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, माइक, मार्केट प्लेस, मेमोरीज, pages. यहाँ पे आपको ये पेजेस का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने ये क्रिएट पेजेस, लाइक पेजेस और इनविटेशन, ये तीन ऑप्शन आ रहे हैं। तो हमें पेज बनाना है नया, तो हमें इस क्रिएट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस तरीके का पेज हमारे सामने आ जाएगा। यहाँ पे ऊपर लिखा भी आ रहा है क्रिएट your page, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ये गेट स्टार्टेड का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से हमें सबसे पहले अपने जो पेज है उसका नाम यहाँ पे डालना है। तो हमारा यहाँ पे नीचे लिखा भी है the page name should be the name of your business, personal brand और organisation. You can request to change this later. यहाँ पे आप लिखा हुआ है कि जो भी आपका बिजनेस है आप उसका नाम, अगर आपका कोई बिजनेस है या ब्रांड है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है या आपका कोई पर्सनल पेज भी है तो आपको यहाँ पे उसका नाम लिख लेना है। तो जैसे मैं आपको टेक्निकल का कोई चैनल बना के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अभी टेक्नो डाल लिया नाम, ठीक है। उसके बाद हमें यहाँ पे नेक्स्ट का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। तो हमने जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक किया तो हमारे सामने ये पेज आ गया कि which category best describes this page. तो हमें कह रहा है ये कैटेगरी पूछ रहा है हमारे पेज की, ठीक है। यहाँ पे पॉपुलर कैटेगरी आप, आपको शो कर रखी है, कंप्यूटर की कंपनी का है, कोई पर्सनल ब्लॉग है, कैमरा फोटो है, ब्यूटी कॉस्मेटिक या पर्सनल यूज इससे रिलेटेड है। और यहाँ पे आपको ये सर्च का ऑप्शन भी दे रहा है, तो आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। जैसे मेरा टेक्निकल से रिलेटेड है, ठीक है, तो यहाँ पे मैं टेक्निकल डाल के देखता हूँ कुछ आता है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से आया है। कुछ और डाल लेते हैं। तो यहाँ पे क्रिएटर डाल के देखते हैं। क्रिएटर से यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आ गए। तो अभी हम फ़िलहाल के लिए यहाँ पे डिजिटल क्रिएटर लिख देते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, नेक्स्ट का ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है, हमें इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद ये हमसे कह रहा है लोकेशन डालने के लिए, आप चाहें तो यहाँ पे अपनी एड्रेस लोकेशन यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे सर्च कर सकते हैं जहाँ भी आप रहते हैं। मैं अभी के लिए वो लोकेशन ऐड नहीं कर रहा हूँ। तो नीचे आपको देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है I don't want to add an address. तो मैं इस वाले इसके सामने जो बॉक्स है उसे टिक कर दूंगा, ठीक है। और यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आ रहा है, तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। उसके बाद ये हमसे कह रहा है कि add images to this page, यहाँ पे ऊपर ये कवर फोटो है, ऐड कवर फोटो, और यहाँ पे ये ऐड प्रोफाइल पिक्चर है, ठीक है। तो हम यहाँ पे पहले ऐड कवर फोटो अगर हमारे फ़ोन के अंदर कोई है तो वो हम यहाँ पे डाल देते हैं। तो मैं यहाँ पे ऐड कवर फोटो पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे कोई फ़ोटो लगा देता हूँ। तो जैसे मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट कर ली, ठीक है, इसे यहाँ पे क्रॉप करने का भी ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। उसके बाद हमें यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही सेव करेंगे तो ये हमारे बैकग्राउंड में लग गई, ठीक है। कवर फोटो अगर हम इसमें कुछ एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पे ये एडिट का ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ से एडिट कर सकते हैं। उसके बाद ऐड प्रोफाइल पिक्चर जो बीच में है यहाँ पे क्लिक करके कोई प्रोफाइल फ़ोटो लगा लेते हैं, ठीक है। तो मैंने एक प्रोफाइल फ़ोटो सेलेक्ट कर ली है, ठीक है। यहाँ से ये लिखा रहा है share your update to new feeds. अगर आप चाहते हैं इसे एज ए पोस्ट अपने न्यू फीड में पोस्ट करना तो इस पर टिक करके रखें, ठीक है। अगर नहीं चाहते तो इसे यहाँ से हटा दें तो ये पोस्ट नहीं होगी। अभी मैं करके रख लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ से ऊपर ऑडियंस सेलेक्ट कर सकते हैं आप, ठीक है। ये पब्लिक है अभी, ठीक है, सबको दिखाई देगी। यहाँ से डन कर देंगे और ये सेव कर देंगे, ठीक है। तो ये इस तरीके से हमारी प्रोफाइल पिक्चर लग गई, ठीक है, दोनों चीज़ें लग गई। अब यहाँ पे डन पे क्लिक करना है। उसके बाद ये हमसे कह रहा है कनेक्ट व्हाट्सएप टू facebook. तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डाल के अपने व्हाट्सएप को इस facebook से कनेक्ट कर सकते हैं। जब आप यहाँ पे मोबाइल नंबर डालेंगे, यहाँ पे जैसे ही आप मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी डाल के आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं और चाहे तो आप बाद में भी डाल सकते हैं, ठीक है। मैं अभी स्किप कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे इम्पोर्टेंट नेक्स्ट स्टेप्स, तो यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। Invite friends to like this page, आप अपने फ्रेंड्स को इनवाइट कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं उनके साथ अपना पेज। ज्वाइन ग्रुप्स आ गया, ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप से कनेक्ट कर सकते हैं, वो मैंने आपको अभी बताया। क्रिएट ए वेलकम पोस्ट लगा सकते हैं, कोई पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं नया अपना। सेटअप ऑटोमेटेड मैसेजिंग, ये भी आप यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं सेटिंग्स में। Add a action button for visitor, action button लगा सकते हैं कि कोई भी आपके पेज पे आए तो आपके पेज पे उसे क्या शो होगा, वो मैं आपको अभी सिखाऊंगा कैसे करना है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर देंगे ऊपर।
तो यहाँ पे नोटिफिकेशन भी आ रहा है add a WhatsApp button to this page, ठीक है, व्हाट्सएप से कनेक्ट करने के लिए, ठीक है। इसे मैंने अभी स्किप कर दिया तो यहाँ से कैंसिल कर दूंगा अभी। यहाँ पे नीचे सबसे पहले यहाँ पे लिखा आया हुआ है ये create page action button, create action button, तो हमें इसके ऊपर क्लिक करना है सबसे पहले। तो यहाँ से आप जो भी अपने विजिटर्स को जो भी यहाँ पे शो करना चाहते हैं बटन, वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे फॉलो वाला बटन यूज़ कर लेता हूँ, ये फॉलो का बटन है, तो यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो ये आप देख सकते हैं फॉलो का आ गया। तो कोई भी मेरे पेज पे आके मुझे जैसे फॉलो पे क्लिक करेगा तो मेरे पेज को फॉलो कर लेगा। यहाँ पे नीचे पोस्ट है, रील है, ठीक है, यहाँ से पोस्ट कर सकते हैं, रील्स हैं, यहाँ से प्रमोट कर सकते हैं आप। यहाँ पे एडिट पेज का एक ऑप्शन दिखाई देता है आपको लास्ट में, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आप अपने पेज के अंदर एडिट कर सकते हैं। काफ़ी सारी चीज़ें हैं इसमें, आप देख सकते हैं। पेज हेडर है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पेज हेडर आप सेट कर सकते हैं, ठीक है। ये सारे ऑप्शंस हैं, आपको सेटिंग्स हैं इसमें सारी की सारी, ठीक है। यहाँ पे सेटिंग्स हैं नीचे सबसे लास्ट में, आपको इन सेटिंग्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको पेज इन्फो पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ से आपकी जो प्रोफाइल की सेटिंग है वो आ जाती है सारी। यहाँ पे आप नाम चेंज कर सकते हैं, कुछ और लिखना चाहें तो। यहाँ से आपकी कैटेगरी है और कैटेगरी आप यहाँ पे ऐड करना चाहें तो वो ऐड कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ऐड कैटेगरी पे क्लिक करके उसके बाद बैक आ जाएंगे। यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं ये हमारी कवर फोटो, प्रोफाइल फ़ोटो हमने लगा दी है। यहाँ पे ऐड वेबसाइट है, अगर आपका कोई यूट्यूब चैनल है, कोई ब्लॉग है, कोई वेबसाइट है तो आप इस पर क्लिक करके यहाँ पे उसका लिंक डाल के यहाँ पे उसका लिंक डाल दोगे और उसके बाद आप नीचे सेव पे क्लिक कर दोगे तो वो लिंक यहाँ पे ऐड हो जाएगा। यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके नीचे कॉन्टैक्ट्स हैं, यहाँ पे आप अपने फ़ोन नंबर ऐड कर सकते हो। ऐड फ़ोन नंबर पे क्लिक करके यहाँ पे आप ईमेल एड्रेस ऐड कर सकते हो, यहाँ व्हाट्सअप नंबर ऐड कर सकते हो। नीचे एक्शन बटन है जो मैंने यहाँ पे फॉलो अभी ऐड करके दिखाया आपको। यहाँ पे लोकेशन है, आप यहाँ पे क्लिक करके लोकेशन अपनी डाल के यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो ये काफ़ी सारी सेटिंग्स हैं इसमें जो आपको ज़रूर करनी चाहिए जब आप अपना पेज क्रिएट करें, ठीक है। यहाँ से बैक आ जाएंगे, यहाँ से पूरा बैक आ जाएंगे तो आप देख सकते हैं ये मैंने जो पोस्ट प्रोफाइल पिक्चर लगाई थी वो पोस्ट यहाँ पे शो हो रहा है। तो इस तरीके से आप एक फेसबुक पेज क्रिएट कर सकते हैं अपने किसी भी यूट्यूब चैनल या आप पर्सनल करना चाहें उसके लिए, पर्सनल यूज़ के लिए भी, ब्लॉग्स के लिए भी।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि आप किस तरीके से अपना फेसबुक पेज क्रिएट कर सकते हैं। और अब मैं आपको लास्ट में जो तरीका बताने वाला हूँ इससे अर्निंग करने का, वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो उसके लिए आपके पास एक एफिलिएट अकाउंट होना चाहिए। आप इसमें एफिलिएट लिंक जनरेट करके, एफिलिएट लिंक लगा के अपनी फेसबुक पेज की पोस्ट में वहाँ से आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।
Thank you.